Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की वीडियो में bitgert brise के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, bitgert का जो प्राइस है वो आज अगर मैं इसके ऑल टाइम हाई से कैलकुलेट करूं, जो अगस्त 13 2021 को था, आज से दो साल पहले के अगर मैं बात करूं तो आईएनआर में ट्रिपल जीरो के साथ थर्टी थ्री हंड्रेड की सीरीज थी। आज की डेट में bitgert जो है वो फोर जीरो में ट्वेंटी फोर की सीरीज में है। आज अपने ऑल टाइम हाई से bitgert मोर देन 92% डाउन है और ऑल टाइम लो जो है वो प्राइस जो है वो कॉइन मार्केट कैप पर अपडेट नहीं है। अगस्त 26 2021 सिर्फ एक डेट मेंशन है, लेकिन उसके हिसाब से लोएस्ट प्राइस क्या है वो आज तक मेंशन नहीं है। अगर आप लोग bitgert का चार्ट देखें तो आप लोगों को लास्ट वन डे में, सेवन डे में, वन मंथ में और वन ईयर में आपको बिट-, bitgert हमेशा डाउन ही जाता दिखाई दिया है। अगर मैं लास्ट वन मंथ में बात करूं तो bitgert के अंदर एक बहुत बड़ा डाउनफॉल हमें देखने को मिला है, लेकिन इसके साथ साथ कभी ना कभी हमें रिकवरी जोन देखने को मिलता है। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं 12 मई की, तो 12 मई में 23 की सीरीज थी, आज उसके कंपैरेटिवली 24 की सीरीज है। लेकिन यहां पर अगर मैं हाई की बात कर रहा हूं तो 31 की सीरीज तक गया था। यहां पर अगर आप देखें 29 अप्रैल को चार जीरो में 33 की सीरीज पर आ चुका था। ये रीजन था bitgert का बर्निंग और बायबैक। लेकिन रिसेंटली हम देखें तो bitgert के अंदर ऑफिशियल जो ट्विटर हैंडल है उसके ऊपर तो लगातार अपडेट है, बट bitgert हम लोगों को वो वैल्यूएशन नहीं बना के दे पा रहा, वो प्राइस मूवमेंट नहीं बना के दे पा रहा जिसकी हमें नीड है। तो चलिए bitgert के कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं और bitgert का ये हर्डल क्यों है, क्यों प्राइस मूवमेंट नहीं बढ़ पा रही, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तों, bitgert अकेला BNB Chain का प्रोजेक्ट नहीं है। BNB Chain में बहुत सारे प्रोजेक्ट डेवलप हुए हैं। आज की डेट में अगर मैं आपको एक प्रेजेंट ट्वीट दिखाऊं, दो घंटे पहले crypto लेजी नाम के ट्विटर प्रोफाइल पर एक ट्वीट शेयर किया गया है और एक पिक है ये। इस पिक को ध्यान से समझिए। Undervalued BNB Chain ecosystem by MVRV. ये वो प्रोजेक्ट है जो BNB Chain के प्रोजेक्ट हैं, सबके अंदर पोटेंशियल है, सबके अंदर इकोसिस्टम है। मैं बाकी प्रोजेक्ट के बारे में तो नहीं जानता, लेकिन Undervalued लिखने का मतलब यही है कि ये वो प्रोजेक्ट हैं जिनके अंदर पोटेंशियल्स है। इस लिस्ट में brise का नाम भी है। आज की डेट में अगर मैं ओवरऑल मार्केट वैल्यू की बात करूं तो 118 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है bitgert brise की। अगर मैं रिलीज वैल्यू की बात करूं तो 235 मिलियन डॉलर की बनती है। Undervalued एक bitgert का कहीं ना कहीं पर ड्रॉबैक तो है लेकिन अगर मैं bitgert के ऑफिशियल अपडेट्स के बारे में चेक करूं, जैसे रिसेंटली bitgert वेंचर्स की तरफ से 1.4 मिलियन यूएसडीटी की एक और इन्वेस्टमेंट की गई है आईएमओ ऑफिशियल पर। अब ये आईएमओ ऑफिशियल है क्या? ये एक ऐसा इकोसिस्टम है जिसने blockchain टेक्नोलॉजी की जो गेम है, आप समझे blockchain टेक्नोलॉजी का जो स्ट्रक्चर है उसको कंप्लीटली चेंज किया है। ओके, सो bitgert का जो वेंचर पोर्टफोलियो है वो लगातार प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट भी कर रहा है, पार्टनरशिप और इंटीग्रेशन भी बना रहा है, लेकिन bitgert के प्राइस में हम लोगों को कभी भी एक बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को नहीं मिला। अगर मैं बात करूं 13 अगस्त 2021 के बाद से bitgert ने अपना कोई नया ऑल टाइम हाई बनाया ही नहीं, तो क्या 2023 में bitgert अपना ऑल टाइम हाई एक नया जनरेट कर सकता है? अगर यहां पर BNB Chain के Undervalued प्रोजेक्ट की बात करें और coin market cap, coin market cap पर अगर bitgert का डेटा अपडेट होने की बात करें तो कहीं ना कहीं पर bitgert अपने इस साल एंड तक एक नया ऑल टाइम हाई बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये रीजन क्यों है? bitgert ने रिसेंटली अपना खुद का एक पेमेंट गेटवे लॉन्च किया था पेब्राइज, जिसकी हेल्प से अब number of crypto payments start हो चुकी है। bitgert की एक न्यूली वे में अपडेटेड पार्टनरशिप दोबारा से हुई है नाउ पेमेंट के साथ। अगर मैं बीएससी डेली का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल चेक कर रहा हूं तो brise इस टाइम पर हाईली सोशल एंगेजमेंट में प्रोजेक्ट बन चुका है। मतलब इस टाइम पर सोशल मीडिया की टर्म में अगर आप बात करो तो bitgert एक हाईली मतलब एंगेजमेंट प्रोजेक्ट है। और यहीं पर क्यू brise जो bitgert की तरफ से एक ईवी ब्रांड की बात की गई है उससे रिलेटेड भी न्यूज आ रही है। और दुबई में बहुत ही रिसेंटली bitgert अपना ये इवेंट करने जा रहा है जब वो अपने क्यू brise को लॉन्च करेगा। 67.5% ऑफ पीपल आर सेइंग कि वो उस इवेंट को फिजिकली जाकर अटेंड भी करेंगे। ओके, इनमें से एक मैं भी हूं। अगर वो डेट शूट करेगी तो डेफिनेटली मैं खुद दुबई जाकर इस इवेंट में पार्टिसिपेट जरूर करूंगा। अब ये एक ना ऐसा मौका बन सकता है जब bitgert अपना क्यू brise लॉन्च करे यूएई में, दुबई में, और वो पर्टिकुलर अपडेट से bitgert का जो इकोसिस्टम है, bitgert का जो प्रोजेक्ट की वैल्यूएशन है, वो वैल्यूएशन अपना प्रोजेक्ट के अंदर एक वर्थफुल हम लोगों को इंक्रीमेंट दिखाए। दूसरा, bitgert की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि BNB Chain का प्रोजेक्ट है और कॉइन मार्केट कैप के ऊपर प्रॉपर इसका जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है उसकी रेशो आज तक अपडेट नहीं हुई है। Third, bitgert time to time ना अपना ट्रस्ट फैक्टर जो है वो खो देता है। वो कैसे? पहले बर्निंग का अनाउंसमेंट आएगा, फिर बर्न होता नहीं है। बायबैक का अनाउंसमेंट आता है, कई बार बायबैक डिले हो जाता है। ऐसे में ना होल्डर का ट्रस्ट जो है वो डाउन होता है और होल्डर एक बार पैसा बनाकर डाउन में, अ, उसको दोबारा खरीदने के लिए कहीं ना कहीं पर bitgert को इस तरीके से स्ट्रेटेजी बनाते हैं। मतलब जैसे ही bitgert से प्रॉफिट बना, उसका सेल आउट किया और जब bitgert एकदम नीचे आया तो वहां से उसको बाय कर लिया। हालांकि ये बेस्ट स्ट्रेटेजी है अगर मैं किसी भी ट्रेडिंग मार्केट की बात करूं, बट उसका इंपैक्ट bitgert के एक स्टेबल प्राइस जोन में आ रहा है। वो स्टेबल प्राइस जोन हम लोगों को देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। bitgert बहुत जल्दी मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पर अपना एक जो Undervalued वाला साइन लगा हुआ है उसको ओवरकम करके एक अच्छे लेवल पर डेफिनेटली ग्रो होगा। अब देखिए, नाउ पेमेंट का bitgert के साथ इंटीग्रेशन हो चुका है। bitgert ऑलरेडी अपना पे ब्राइज एक ऑप्शन लेकर आ चुका है। एक तरीके से इनडायरेक्ट वे में नाउ पेमेंट और पे ब्राइज दोनों का इंटीग्रेशन हो चुका है, यानी कि bitgert as a payment method भी एक्सेप्ट होना शुरू हो चुका है। क्यू ब्राइज का जो ऑप्शन है वो कहीं ना कहीं पर bitgert की ट्रांजैक्शंस को बहुत ज्यादा इंक्रीज करेगा, जिससे bitgert की ट्रेडिंग वॉल्यूम पर भी इंपैक्ट आएगा। नंबर ऑफ होल्डर्स बढ़ने के बहुत ज्यादा चांस बन जाएंगे। रीजन क्या है, दुबई का इवेंट जो है वो सिर्फ इनके लिए नहीं है जो bitgert के होल्डर्स हैं, वो सभी के लिए है। उस इवेंट में और बहुत सारे लोग होंगे जो शायद bitgert को आज जानते भी नहीं है, लेकिन उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट उस इवेंट में आ सकता है। bitgert को नंबर ऑफ होल्डर्स ज्यादा से ज्यादा मिल सकते हैं। तो जितने ज्यादा bitgert के होल्डर्स आने की उम्मीद बनती है उतना ज्यादा इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम पर इंपैक्ट और प्राइस के बुलिश मोमेंटम देखा जा सकता है। इसके अलावा कॉइन मार्केट कैप को पर bitgert को हमेशा अपडेट रहना जरूरी है, जो अभी तक नहीं हो पाया है। आज भी कॉइन मार्केट कैप में 39% रेशियो जो है वो सर्कुलेटिंग सप्लाई की है, हालांकि ये एग्जैक्ट नहीं है। तो अगर मैं इकोसिस्टम और पोटेंशियल की तरफ से बात करूं तो कोई भी हर्डल नहीं है। टेक्निकली हर्डल की बात करें तो स्टार्टिंग से bitgert कम्युनिटी के साथ एक ड्रॉबैक लगी हुई है कि ये जो blockchain है ना, it's not a real blockchain. और ये टेक्निकलिटी जो हर्डल है, कई बार bitgert ने कंप्लीट करने की कोशिश की है, ओवरकम करने की कोशिश की है, समझाने की कोशिश की है, बार बार ट्वीट किए हैं, बार बार बीच बीच में bitgert एएमए सेशन भी करता रहता है। बट कहीं ना कहीं पर आज भी अगर मैं कम्युनिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, एक्सचेंजेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, तो bitgert को स्पोर्ट एक्सचेंजेस की लिस्ट की अगर हम बात करते हैं, कुकॉइन तक bitgert ने अपना रास्ता बना लिया है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अगर आप लोग मार्केट सेक्शन में देखें तो कुकॉइन में bitgert ने अपना रास्ता बनाया है, लेकिन कुकॉइन के साथ साथ बिटफिनेक्स में भी bitgert ने अपना रास्ता बनाया है, गेट डॉट आई ओ हुबई है। आज bitgert जो है कहीं ना कहीं पर अगर आप देखें तो टॉप में, अगर मैं चार रैंक की बात कर रहा हूं तो टॉप फोर्थ रैंक तक तो डेफिनेटली पहुंच ही चुका है। लेकिन हमें क्या है कि कहीं ना कहीं पर क्रैकन, कॉइनबेस या बाइनेंस, इन तीनों में से किसी एक में लिस्टिंग अब जरूर मिलनी चाहिए। और इन तीनों में किसी एक में लिस्टिंग का सबसे बड़ा हर्डल टेक्निकल फैक्टर्स ही है। अगर वो टेक्निकल फैक्टर्स को ओवरकम किया जाता है तो मेरे हिसाब से bitgert को पहली जो लिस्टिंग है वो बाइनेंस की मिलनी चाहिए, उसके बाद कॉइनबेस एंड then क्रैकन। हो सकता है अगर कुकॉइन पर ये ऑफिशियली है तो क्रैकन की लिस्टिंग पहले मिल जाए, लेकिन जो मेन ज्यादा चांस है वो कहीं ना कहीं पर बाइनेंस के बनते हैं।
तो bitgert को मेरे हिसाब से कुछ टेक्निकल हर्डल्स को फेस करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से bitgert एक हाइप नहीं बना पा रहा, एक अपना इकोसिस्टम बनाने के बावजूद भी एक अपग्रेडेड वर्जन नहीं बना पा रहा। तो कहीं ना कहीं टेक्निकलिटी इशू मुझे लग रहे हैं, और वो टेक्निकलिटी इशू इस तरीके से है क्योंकि जब स्टार्टिंग में bitgert brise ने एक अच्छा मतलब इंपैक्ट बनाया था, एक रिकवरी बनाई थी, उस टाइम पर उस रिकवरी से बहुत सारे होल्डर को थोड़ा बहुत नुकसान हुआ था। वो एक अपग्रेडेशन करना था, उस अपग्रेडेशन में लोगों ने उस चीज को नहीं प्रॉपर फॉलो अप किया, तो वो कम्युनिटी पर एक नेगेटिव इंपैक्ट आ गया, जिस वजह से bitgert ने अपने एक होल्डर जोन कंफर्टेबल या ट्रस्ट जोन नहीं बना पाया। लेकिन रिसेंटली bitgert ने पिछले एक साल में काफी अच्छी रिकवरी की है अपने इकोसिस्टम में, पोटेंशियल में, और उसके साथ साथ नई से नई यूटिलिटीज को एड ऑन करने की बहुत ज्यादा कोशिश की है। तो ये इंपैक्ट मुझे देखने से लग रहा है कि bitgert आज एक सिर्फ Undervalued token है, उसका रीजन कहीं ना कहीं पर कुछ ना कुछ टेक्निकल फैक्टर्स है या कोई इंटरनल फैक्टर है जो अभी तक हम लोगों को समझ नहीं आ पा रहा है। जब ये टेक्निकल या इंटरनल फैक्टर का कोई रेजोल्यूशन या कोई सॉल्यूशन निकलता है, bitgert डेफिनेटली हम लोगों को एक बुलिश मोमेंटम के साथ मार्केट में दिखाई दे सकता है। लेकिन इस टाइम पर जो सबसे बड़ा पॉइंट है वो है bitgert का ईवी ब्रांड लॉन्च करना दुबई में। जिस हिसाब से bitgert ने ट्वीट किया है, आने वाले एक से दो महीने में हो सकता है ये इवेंट हो। जैसी ये इवेंट की प्रॉपर डेट अनाउंस होती है, bitgert के अंदर हम लोगों को एक मोमेंटम देखने को मिल सकती है। और कोई बहुत बड़े मतलब हैरानी की बात नहीं होगी कि इसी मोमेंट में bitgert अपना एक नया ऑल टाइम हाई बना जाए। अभी तक जो अपडेट निकल कर आ रहे हैं वो ये है। But please, you are in the highly volatile market, so please if you want to buy, if you want to start, if you want to invest in crypto, please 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 do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.